Hello friends, very good morning to all of you. Once again welcome back to your own YouTube channel LearningNeed. और जैसा कि एक कमेंट आया हुआ था, दो तीन दिन से कुछ रिक्वेस्टेड आ रही है कि सेंटेंस के जो टाइप्स हैं like simple sentence, complex sentence, compound sentence वो, और साथ ही साथ जो आपके कंजक्शंस होते हैं एज सून एज इस टाइप वाले, वो सब आपके प्रैक्टिस सेट में आपको प्रोवाइड कराओ। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो हमारा सेंटेंस ही है, टाइप्स ऑफ सेंटेंस है, जिसमें हम देखने वाले हैं simple sentence, complex and compound sentence से रिलेटेड जितने भी अच्छे क्वेश्चंस हो सकते हैं या जिस टाइप टाइप से क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सारे हम यहाँ पे देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन बिना टाइम वेस्ट के। जितने लोग भी जुड़ चुके हैं तो अटेम्प्ट करना स्टार्ट कर दीजिए। थोड़ा एक्सप्लेनेशन भी मैं देती जाऊंगी ताकि अगर आपका कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है तो वो क्लियर होता चले। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है, a sentence which is made up of two or more blank clauses is called a compound sentence. अब यहाँ पे अगर इसकी हिंदी ट्रांसलेशन की बात करते हैं तो एक ऐसा सेंटेंस, एक ऐसा वाक्य जो कि दो या दो से अधिक ब्लैंक, अब ब्लैंक में क्या आएगा वो आप जानिए, किस क्लॉजेस से मिल के बना होता है उसे हम कंपाउंड सेंटेंस कहते हैं। कोऑर्डिनेट, मेन, सबऑर्डिनेट या फिर दोनों A and B. Compound sentence. तो यहाँ पे चलिए हम देख लेते हैं इसका जो सही आंसर होता है वो क्या हो जाता है। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बोथ ए एंड बी। क्यों? क्योंकि देखिए जो भी आपका कंपाउंड सेंटेंस होता है इसके जो दो पार्ट होते हैं, ठीक है, ये बेसिकली आपका जुड़ा होता है आपका कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन से, तो इसके जो दो पार्ट होते हैं वो आपस में इंडिपेंडेंट होते हैं, यानी कि एक दूसरे पे डिपेंड नहीं होते हैं, उनको अकेले भी यूज़ किया जा सकता है। तो हम ये कह सकते हैं कि उसमें दो या दो से अधिक मेन क्लॉज होते हैं, या हम उसको सबऑर्डिनेट सॉरी कोऑर्डिनेट क्लॉज भी कह सकते हैं। तो दोनों ही चीज़ अगर आप यहाँ पे फिल करते हैं तो दोनों ही आप तरह का एक तरह से आपका सही रहेगा। कोऑर्डिनेट क्लॉज कह दीजिए, मेन क्लॉज कह दीजिए, प्रिंसिपल क्लॉज कह दीजिए, सब एक ही बात हुई, ठीक है, कंपाउंड सेंटेंस के बारे में। चलिए देखेंगे अगला प्रश्न। A complex sentence is one which consists of one principal clause and one or more blank clauses. एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस वो होता है जिसमें एक प्रिंसिपल क्लॉज हो। अब प्रिंसिपल क्लॉज को ही हम मेन क्लॉज भी कहते हैं, ध्यान दीजिएगा। और एक से अधिक क्या कोऑर्डिनेट क्लॉज हो, सबऑर्डिनेट क्लॉज हो, मेन क्लॉज हो, या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए, देखिए अभी आपने इसके पहले वाले क्वेश्चन में देखा कि कंपाउंड सेंटेंस पे क्या होते हैं, कोऑर्डिनेट क्लॉज होते हैं। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में होते हैं सबऑर्डिनेट क्लॉज। ये एक या एक से अधिक हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन बेसिकली मेन सेंटेंस जो होता है, मेन क्लॉज जो होता है वो एक ही होता है। किसमें? कॉम्प्लेक्स में। तो इसमें क्या होता है कि जो दोनों हिस्से रहते हैं सेंटेंस के, अभी आगे हम एग्जाम्पल्स देखेंगे, वहाँ मैं बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूँगी कि जो दो हिस्से रहते हैं उसमें से एक जो प्रिंसिपल क्लॉज होता है वो तो इंडिपेंडेंट होता है, लेकिन जो सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है, दूसरा हिस्सा रहता है, वो कहीं ना कहीं निर्भर रहता है।
तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these is और आर सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन। ये आर होना चाहिए था सिर्फ। इनमें से कौन सा जो है वो सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है। अब यहाँ पे जैसा कि सबऑर्डिनेट वर्ड जो है वो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस से रिलेटेड है, तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में जो कंजक्शन यूज़ करते हैं वही आ-, होते हैं subordinating conjunction. Because, so that, till या फिर ये सभी। सो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होता है वो हो जाता है ये सभी। देखिए ये सारे ही सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस हो जाते हैं, इनको हम सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन कहते हैं। बिकॉज है, सो दैट है, इफ़ है, अनलेस है, अनटिल है, टिल है, बिफोर, आफ्टर, वाई, वेयर, ये इस तरह वाले होते हैं। Provided, only if, in case, ये सारी जो होते हैं जितने भी, हाउएवर, ऑल्दो, व्हाट एवर, ये मैंने बहुत सारे काउंट करा दिए हैं, जितना भी मेरे, अ, सडनली माइंड में आ पाया मैंने काउंट करा दिए हैं, और भी होते हैं, ठीक है। ये सारे सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होते हैं, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस भी यूज़ किए जाते हैं। The village in which I live is very small. वो गांव जिसमें मैं रहता हूँ बहुत छोटा है, मतलब कि मैं एक छोटे गांव में रहता हूँ। लेकिन सेंटेंस कहने का तरीका कुछ ऐसा है कि जिस गांव में मैं रहता हूँ वो बहुत छोटा है। ये कैसा सेंटेंस है? सिंप्लेक्स है, सिंपल, सिंपल है, नॉट सिंप्लेक्स, सिंपल है, कंपाउंड है, कॉम्प्लेक्स है, या इनमें से कोई नहीं। तो यही यहाँ पे अब चलिए मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन करूँगी। The village in which I live is very small. तो विलेज जो गांव है वो बहुत छोटा है, लेकिन कौन सा गांव छोटा है? जहाँ पे मैं रहता हूँ। अब जहाँ पे मैं रहता हूँ जिस गांव में, वो क्या है? वो बहुत छोटा है। तो कहीं ना कहीं आपको समझ में आ रहा है कि ये आपस में जो है रिलेट कर रहे हैं, कर रहे हैं कि नहीं। तो ये कौन से टाइप के सेंटेंस हो गए? ये कॉम्प्लेक्स हो गए, यानी कि जो एक दूसरे पर निर्भर है। यानी कि अगर ये हम आधा सेंटेंस लिख देते हैं, हम सिर्फ इतना लिखते हैं I live is very small, तो इसका कोई सेंस नहीं बनेगा। The village in which I live इतना पर लिख देते हैं कि यानी वो गांव जिसमें मैं रहता हूँ। अब उसके आगे की इन्फॉर्मेशन अधूरी रह गई कि ठीक है, हाँ जिस गांव में तुम रहते हो वहाँ क्या अधूरी रह गई ना इन्फॉर्मेशन, अगर हमने ये ऐड नहीं किया तो। तो यानी कि डिपेंड है एक दूसरे पे। तो कहीं ना कहीं ये जो आपका इस टाइप के सेंटेंस होते हैं वो आपके कहलाते हैं कॉम्प्लेक्स। दूसरी पहचान जो भी मैंने आपको बताया था सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस के बारे में, तो सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन आप में मैंने आपका ये विच, वाई ये सब गिनाया हुआ था, तो ये भी लगा हुआ है, तो ये भी किसकी बहुत अच्छी पहचान है। आइडेंटिफाई ही करनी है। God made a mountain, spelling wrong है मेड की। God made a mountain and man made a computer. ये सिंपल है, कंपाउंड है, कॉम्प्लेक्स है।
दो पहचान, पहली बात एंड लगा है जो कि एक कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है, ठीक है। अब कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन किस में लगते हैं? हमेशा कंपाउंड सेंटेंस में। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही होगा। और इसको हम अगर हिंदी भी समझते हैं तो भगवान ने पहाड़ पर पर्वत बनाया है और इंसान ने Computer बनाया है। ये दोनों सेंटेंस को हम अगर अलग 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 लिखते हैं, मान लीजिए ये एक लाइन में ये लिख देते एक लाइन में, तो भगवान ने पर्वत बनाया है, इंसान ने Computer बनाया है, दोनों एक अलग चीज़ हो गई, दोनों एक तरह से स्वतंत्र वाक्य हम जिसे कह सकते हैं, एक दूसरे पर निर्भर नहीं है, एक दूसरे के साथ नहीं भी लिखे जाएँगे तो भी इनका कुछ ना कुछ अर्थ निकलेगा, ये सार्थक रहेंगे। तो ऐसे सेंटेंस, ऐसे क्लॉजेस जब मिलते हैं, अब ये आपस में आप इनको चाहे मेन क्लॉज कह लीजिए, चाहे आप प्रिंसिपल क्लॉज कह लीजिए, चाहे आप इसको कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज कह लीजिए, बात एक ही हुई है। तो ये देख रहे हैं कि यहाँ पे दो कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज मिलके बने हैं, ये बना है एक सेंटेंस, तो ये आपका कंपाउंड सेंटेंस हो जाता है। कंपाउंड सेंटेंस होते ही वही हैं जिसमें दो या दो से अधिक कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज हों या इंडिपेंडेंट क्लॉज हों। यहाँ पे आपको आइडेंटिफाई ही करना है again, you are on LearningNeed, simple, compound, complex और नन ऑफ दीज। हम देख रहे हैं यहाँ पे कोई भी ना तो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन का यूज़ हो रहा है, ना ही सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन का यूज़ हो रहा है, तो ये हमारा सिंपल सेंटेंस हो जाता है। आप इस वक्त LearningNeed पर हैं, LearningNeed को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगला question, which of these is are okay coordinating conjunction. यहाँ पे कौन सा है जो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है? And, but, only, all of these. Coordinating conjunction जिसका यूज़ किया जाता है कंपाउंड सेंटेंस में। बार बार ये क्यों रिपीट करी हूँ, क्लास ख़त्म होने तक ये चीज़ें रट जाएँ ताकि एकदम से, है ना। चलिए देखेंगे फिर ऑल ऑफ दीज, ये सारे हो जाते हैं कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन, ये कहलाते हैं, दो मेन क्लॉज को जोड़ने के लिए यूज़ करते हैं। और भी कुछ मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल दे देती हूँ, जैसे एंड है, बट है, और है, ओनली है, नाउ है, also, not less than, not only but also, still है, एक येट हो जाता है। अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको जो है, अ, चीज़ें बताई थी, उसमें भी सारी चीज़ें आई थी। वेर एवर है मान लीजिए हो सकता है, ये सब कुछ एल्स हो जाता है, there for, so for, then, ये सारी चीज़ें यूज़ हम लोग करते हैं बहुत ज़्यादा। और भी बहुत सारे हैं, अभी जितना, अ, आ पाया मुँह में मैंने बोल दिया, ठीक है। तो ये सारे ही जो आपके कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होते हैं। Which of these is a not coordinating conjunction? Okay, इनमें से कौन कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन नहीं है? अभी मैंने आपको बहुत सारे तो काउंट ही कराए हैं। ओनली इफ और सो एल्स। ये आज के लिए अच्छा क्वेश्चन है, फटाफट से देखिए।
तो यहाँ पे देखिए ओनली if, अभी थोड़ी देर पहले, अभी जस्ट इसके क्वेश्चन के पहले मैंने आपको काउंट कराया था, जिसमें मैंने आपको ओनली काउंट कराया था कि ओनली जो है वो क्या है, वो कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है। लेकिन अगर उसके आगे आप इफ़ लगा देते हैं तो ये कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन नहीं, ये सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है। कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस में यूज़ होता है, को कंपाउंड में यूज़ नहीं होता है। तो बहुत ही माइनर सा डिफरेंस है ओनली और ओनली if, दोनों का टाइप ही चेंज है, अलग है, अर्थ ही अलग है। तो बिल्कुल यहाँ पे आपको ध्यान रखना है ओनली if जो है ये कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन नहीं है, बाकी तो अभी मैंने आपको गिनाए ही थे। The match was postponed blank the ground was covered with water, क्या आना चाहिए यहाँ पे, कौन सा कंजक्शन यहाँ पे आप ऐड करेंगे? मैच जो है वो पोस्टपोन कर दिया गया, फिर उसके बाद ब्लैंक है, जो ज़मीन थी, जो ग्राउंड था जहाँ पे खेला जाता है वो पानी से भरा हुआ था। तो सही उत्तर यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा, because the match was postpone because the ground was covered with water. Match postpone कर दिया गया क्योंकि जब ग्राउंड में पानी भरा हुआ था। सिंपल सा इसका अर्थ हो जाता है। As I tried to enter the hotel the watchman said that there was no room. जैसे ही मैंने होटल में घुसने का प्रयास किया तो जो चौकीदार था, वॉचमैन था, उसने क्या कहा कि यहाँ कमरा खाली नहीं है। अब आपको अंडरलाइन पार्ट क्या है वो बताना है। As I tried to enter the hotel, ये मेन क्लॉज है, कोऑर्डिनेट क्लॉज है, सबऑर्डिनेट क्लॉज है या इनमें से कोई नहीं। As I tried to enter the hotel. तो देखिए पहले सबसे तो हमें सेंटेंस पहचानना है कि किस टाइप का सेंटेंस है ये। तो क्योंकि ये दोनों ही पार्ट जो है वो एक तरह से एक दूसरे पे निर्भर है, दो पार्ट क्या हम ये कह सकते हैं कि इस सेंटेंस में तीन पार्ट हैं, कौन-कौन से वो भी देखेंगे, चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे एक जो द वॉचमैन सेड, इसको आप मेन क्लॉज कह सकते हैं कि वॉचमैन ने कहा, ये इंडिपेंडेंट क्लॉज हो जाता है। लेकिन अब वॉचमैन ने क्या कहा और वॉचमैन ने कब कहा, क्यों कहा, ये जो है ये दो सेंटेंस जो हमारे एक्स्ट्रा हैं वो चीज़ दर्शा रहे हैं कि वॉचमैन ने क्या कहा या वॉचमैन ने क्यों कहा, कब कहा। ये इन दोनों सेंटेंस से हमें पता चल रहा है, निर्भरता दिखाई पड़ रही है पूरे सेंटेंस में, है ना। तो ये आपका कौन से क्लॉज हो जाएँगे, निर्भरता दिख रही है मतलब ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में सबऑर्डिनेट क्लॉज होते हैं तो इसका उत्तर भी सबऑर्डिनेट क्लॉज हो जाता है। ये भी आपका सबऑर्डिनेट क्लॉज है और देयर वाज नो रूम जो है ये वाला आपका दैट से लेकर रूम तक ये भी आपका सबऑर्डिनेट क्लॉज है। एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में एक प्रिंसिपल क्लॉज होता है, इस स्टार्टिंग के क्वेश्चन में ही मैंने आपको करा दिया। उसके अलावा दो या एक से अधिक भी जो है सबऑर्डिनेट क्लॉज हो सकते हैं, दो हो सकते हैं, दो से अधिक हो सकते हैं, एक हो सकता है। यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है सेंटेंस को वेर एवर you like, जहाँ मन करे वहाँ जाओ, जहाँ पसंद हो वहाँ जाओ। Simple, compound, complex, none of these.
सो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि निर्भरता दिख रही है, जाने की बात तो की जा रही है जाओ, लेकिन जहाँ तुम्हें पसंद हो वहाँ जाओ, ये दर्शाया जा रहा है। तो इस तरह का सेंटेंस जो है वो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस हो जाता है, इंडिपेंडेंट नहीं है। गो तो हम लिख देंगे तो ये तो इंडिपेंडेंट हो जाएगा, गो का एक अर्थ निकलता है। दुनिया का सबसे छोटा सेंटेंस है गो, दुनिया का इंग्लिश लैंग्वेज में सबसे छोटा सेंटेंस है गो, जो अपने आप में पूरा सेंटेंस है, आधा अधूरा नहीं है। सिर्फ गो लिख दीजिए, एक सेंटेंस कंप्लीट, ठीक है। खैर तो यहाँ पे ये हो गया। लेकिन वेर एवर you like जब हम लिखेंगे वेर एवर you like, जहाँ मन हो, तो ये समझ में नहीं आएगा कि इस बात के लिए कहा जा रहा है कि जहाँ मन हो, जाने के लिए कहा जा रहा है, रहने के लिए कहा जा रहा है, ये समझ में नहीं आएगा जब तक हम इसके आगे कुछ ना कुछ ऐसा मेन क्लॉज नहीं लगा देते हैं। तो इस वजह से डिपेंडेंसी दिख रही है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है ये। यहाँ पे भी आइडेंटिफाई करना है, a guest is unwelcomed when he stays too long. एक जो मेहमान होता है उसका स्वागत सत्कार उतना नहीं होता है अगर वो बहुत दिन तक रुकता है तो। सिंपल कंपाउंड कॉम्प्लेक्स किस तरह का सेंटेंस है? तो क्योंकि यहाँ पे व्हेन लगा हुआ है, कंडीशंस दी हुई हैं कि एक गेस्ट का वेलकम या सत्कार जो है कब नहीं होता है, जब वह बहुत देर तक रुकता है। तो ये जो पार्ट है वो कंप्लीट कर रहा है इस बात को, आधी अधूरी बात को ये सेंटेंस कंप्लीट कर रहा है, ये क्लॉज कंप्लीट कर रहा है, डिपेंडेंसी झलक रही है, तो यहाँ पे ये भी आपका कॉम्प्लेक्स सेंटेंस हो जाता है। Blank I go to Mumbai I will meet Kajol. Okay, I am not gonna Mumbai, but yeah यहाँ पे देखेंगे बिकॉज आएगा, सिंस आएगा, इफ़ आएगा, एज लॉन्ग एज आएगा। अभी इसकी हिंदी तुरंत बता देंगे तो आंसर मिल जाएगा, तो इसलिए पहले आप गेस कर लीजिए। तो यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर जो होता है इफ़ हो जाएगा। If I go to Mumbai I will meet Kajol, यदि मैं मुंबई जाता हूँ तो मैं काजोल से मिलूँगा, ये यहाँ पे कहने का सेंस बन जाता है। तो ये हमारा छोटा सा सेशन था और रिक्वेस्टेड सेशन था, ये कमेंट आए हुए थे उसके अकॉर्डिंग मैंने कराया है। कराना तो सभी रहता है पर रिक्वेस्ट आ जाती है तो उसके हिसाब से जो जितनी जल्दी पॉसिबल हो पाता है क्लासेस को हम अरेंज कर लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करिए। So thanks for watching, keep studying and bye bye.